Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है Study Glows पर और मैं हूं आपका दोस्त दीपक। आप लोग शेर हो, सिंहासन की चिंता मत करो। आप लोगों में काबिलियत है और कभी अपनी काबिलियत पर शक भी मत करना, क्योंकि यही काबिलियत और इसके साथ में जब आत्मविश्वास जुड़ जाएगा तो वही आत्मविश्वास आपको पद और प्रतिष्ठा दिलाएगा। तो चलिए, आज है संडे का दिन और टॉप 50 क्वेश्चंस हम लोग आज कवर कर लेते हैं। 11 जुलाई विश्व जनसंख्या दिवस है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर का सेशन। हमारी न्यू ऐप जो है Study Glows लर्निंग ऐप, उसको आप लोग डाउनलोड कीजिएगा। काफी बेहतरीन कोर्सेज जो है उनको अवेल आप लोग कीजिएगा। पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के कोर्सेज, कोर्सेज फॉर फीमेल्स, देखिए बहुत ही बेहतरीन कोर्सेज जो हैं वो आप लोगों के लिए वहां पर लॉन्च कर दिए गए हैं। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, जो भी आपकी क्वेरीज हो, क्वेश्चंस हो, वो मुझे पूछ सकते हैं। इसके साथ में ही टेलीग्राम पर आप लोगों को लेक्चर की पीडीएफ विद आंसर्स मिलेगी और इसके साथ में ही जब हम लोग कोई सेशन कंप्लीट करते हैं तो एक क्विज, क्विज जो है वो आप लोगों के लिए अवेलेबल रहता है टेलीग्राम चैनल के ऊपर। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हम लोग आज का सेशन। उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो पुष्कर सिंह धामी जो हैं वो उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री बने हैं और यहां पर 4 महीने में 3 मुख्यमंत्री बदल चुके हैं। सबसे पहले त्रिवेंद्र सिंह रावत, उसके बाद में तीरथ सिंह रावत और अब जो बने हैं पुष्कर सिंह धामी जो हैं वो यहाँ के नए मुख्यमंत्री बने हैं। उत्तराखंड के हरिओम रावत जो हैं वो एक दिन के यहाँ पर सीएम भी रह चुके हैं, तो आप लोग जरूर याद रखिएगा। उत्तराखंड के अंदर भारत का पहला पॉलिनेटर पार्क और भारत का पहला लाइकेन पार्क जो है वो भी उत्तराखंड के अंदर स्थित है और इसका गठन 9 नवंबर सन 2000 को किया गया था। चलिए, हाल ही में किसे 24 अगस्त से शुरू होने वाले टोक्यो पैरा ओलंपिक में भारतीय दल का ध्वजवाहक नामित किया गया है? तो मरियप्पन थंगावेलु जो हैं, इनका जो खेल है वो है हाई जंप और इसमें इन्होंने काफी ज्यादा रिकॉर्ड जो है वो बनाए हैं और इस बार ये ध्वजवाहक रहने वाले हैं। हाल ही में भारतीय पहलवान सुमित मलिक पर डोपिंग के लिए कितने साल का प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो 2 साल का प्रतिबंध लगा दिया गया है। लेकिन डोपिंग में 2 तरह की एजेंसीज काम करती हैं, एक तो नेशनल लेवल पर और एक वर्ल्ड लेवल पर। नेशनल लेवल पर हम लोग बात करें तो नाडा नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, जिसके अभी जो सीईओ हैं वो है नवीन अग्रवाल और इसके हेडक्वार्टर्स हैं न्यू दिल्ली के अंदर। इसको फाउंड किया गया था 24 नवंबर 2005 को और मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स के अंतर्गत ये आता है। यहां हम लोग बात करें वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, तो इसका हेडक्वार्टर जो है वो बहुत ज्यादा पूछा जाता है, जो कि है मॉन्ट्रियल कनाडा के अंदर। और इसके जो फाउंडर हैं वो कौन है? डिक पाउंड इसके फाउंडर हैं। 10 नवंबर 1999 को ये फाउंड किया गया था। कैबिनेट ने हाल ही में 16 राज्यों के गांवों में ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क सुविधा पहुंचाने के लिए किस प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी है? तो वो कौन सा है? भारत नेट प्रोजेक्ट है। तो इसके तहत क्या होगा कि गवर्नमेंट जो है वो गांवों तक अपनी पहुंच बनाएगी। आप लोग को पता होगा कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर डीपीएसपी पढ़ा जाता है, directive principle of state policy. वहां पर आर्टिकल 40 है। आर्टिकल 40 के अंदर गांधी जी के ग्राम स्वराज का सपना जो सच करने के लिए ऐसे प्रोजेक्ट चलाए जाते हैं और ये जो सेवाएं हैं वो भारत ब्रॉडबैंड नेटवर्क लिमिटेड के द्वारा प्रोवाइड कराई जाएंगी और ये विश्व का सबसे बड़ा फ्लैगशिप मिशन है। इसके तहत ये जो है 2011 के अंदर शुरू की गई थी और नाउफान यानी कि नेशनल ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क के नाम से शुरू की गई, जो कि अब जाना जाता है भारत नेट प्रोजेक्ट, और 2015 में इसका नाम क्या किया गया था, चेंज कर दिया गया था। पाकिस्तान के किस शहर में हाल ही में विश्व का सबसे अधिक तापमान दर्ज किया गया है? तो जेकोबाबाद जो है यहां पर 52 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया है, क्योंकि ये ट्रॉपिक ऑफ जो कैंसर है वहां पर सीधी किरणें जो हैं इसकी पड़ती हैं जेकोबाबाद के अंदर, इसलिए यहाँ का टेम्परेचर जो है वो काफी राइज हुआ है। पाकिस्तान के अंदर टोटल चार प्रांत हैं, पंजाब है, सिंध है, बलूचिस्तान है और खैबर पख्तून है। निम्न में से किस देश ने हाल ही में राइट टू रिपेयर कानून लागू कर दिया है? तो वो कौन सा है? ब्रिटेन है। यहां पर जितने भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम हैं वहां पर कम से कम 10 साल जो है उनको वारंटी देनी पड़ती है और यदि खराब होता है तो राइट टू रिपेयर जो है वो कस्टमर को प्रोवाइड कराया जाता है। भारत के पहले स्वदेशी ड्रोन रक्षा गुंबद इंद्रजाल जो है इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया है? तो ग्रीन रोबोटिक्स के द्वारा निर्माण किया गया है। आप लोगों को इजराइल का आयरन डोम पता होगा, तो एक आयरन डोम डोम जो है वो निर्मित होता है। इस डोम के अंतर्गत यदि कोई मिसाइल आती है तो उस मिसाइल को जो लॉन्चर है वो उड़ा देता है। ठीक वैसे ही एक डोम जो है वो निर्मित किया गया है। यदि इस डोम के अंदर कोई भी ड्रोन आता है तो उसको नस्ते नाबूद करने के लिए इंद्रजाल जो है ये टेक्नोलॉजी आ, क्या की गई है, ये अपनाई गई है। एक नई जंपिंग स्पाइडर प्रजाति जो है, जंपिंग स्पाइडर स्पीसीज, इसको क्या नाम दिया गया है? तो तुकाराम तुकाराम ओम्बाले जो है ये इसको नाम दिया गया है। आप लोगों को पता होगा कि जब मुंबई अटैक हुआ था तो उस समय इनके सीने पर अजमल कसाब को रोकते हुए 23 गोलियां जो थी वो इनके सीने पर लगी थी और इन्हीं के नाम पर राजस्थान के अंदर एक क्या है, तेल का कुआं भी है और इस मकड़ी को जो नाम दिया गया है वो क्या है, आईसीएस तुकारामी। निम्न में से कौन सा राज्य सर्वाधिक एफडीआई प्राप्त करने वाला प्रदेश बन गया है? तो वह है गुजरात। गुजरात के अंदर लगभग 37% जो है वो एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है वो आता है, जबकि इसके बाद सेकंड नंबर पर है महाराष्ट्र 27% के साथ और कर्नाटक जो है वो है 13% के साथ में थर्ड पोजीशन पर। ताल ज्वालामुखी में विस्फोट की घटना घटी है, यह ज्वालामुखी कहां पर स्थित है? तो फिलीपींस के अंदर स्थित है और फिलीपींस की कैपिटल क्या है, मनीला है। फिलीपींस के नजदीक ही मेरियाना ट्रेंच स्थित है जिसकी गहराई 11,022 मीटर है और ये विश्व का सबसे गहरा गर्त है। तो ताल ज्वालामुखी जो है वो फिलीपींस के अंदर स्थित है। मनीला के अंदर ही एशियन डेवलपमेंट बैंक और इसके साथ में ही अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र जो है वो भी मनीला के अंदर ही स्थित है। यहाँ पे आप लोग लोकेशन देख सकते हैं। ताल वैल्कोने जो है वो फिलीपींस के अंदर स्थित है, मनीला के बिल्कुल नजदीक है।
हाल ही में 400 मीटर बाधा दौड़ में टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो एमपी जाबिर बने हैं और ये अभी सेना के अंदर काम कर रहे हैं। और इन्होंने 400 मीटर, आप लोगों ने देखा होगा पान सिंह तोमर मूवी, तो पान सिंह तोमर मूवी के अंदर जब उनके जो हेड है यानी कि कोच रहते हैं वो उनको कहते हैं कि आप जो है वो बाधा दौड़ मतलब स्टेपल चेज जो है इसमें पार्टिसिपेट कीजिए, लेकिन फिर वो मना करते हैं। तो यहाँ पे आंसर क्या रहेगा? एमपी जाबिर रहेगा। हाल ही में टोक्यो ओलंपिक के लिए किन दो खिलाड़ियों को ध्वजवाहक बनाया गया है? तो वो कौन है? एमसी मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह जो है वो हैं। मनप्रीत सिंह का जो खेल है वो कौन सा है? हॉकी है, जबकि एमसी मैरी कॉम का कौन सा है? बॉक्सिंग है। एमसी मैरी कॉम की एक बायोग्राफी भी है जिसका नाम है ऑटोबायोग्राफी अनब्रेकेबल, और इनका संबंध जो है वो कहां से है? मणिपुर से है। मणिपुर की यदि हम लोग बात करें तो मणिपुर के अंदर एक लोकटक झील है और लोकटक झील पर ही भारत का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क केबुल लामजाओ भी स्थित है। भारत की एकमात्र सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी के बाद दो अन्य लेबोरेटरीज कहां स्थापित की गई हैं? तो हैदराबाद और पुणे के अंदर स्थापित की गई हैं, जबकि पहली कहां पर है? कसौली हिमाचल प्रदेश के अंदर भारत की पहली कौन सी ड्रग लेबोरेटरी स्थित है। यहां पर होता क्या है कि जितनी भी वैक्सीन निर्मित की गई हैं, वैक्सीन निर्मित करने के बाद उनकी जो फाइनल टेस्टिंग है वो इन लेबोरेटरीज के अंदर होती है। निमित्त मात्र हूं मैं, काफी कंट्रोवर्शियल ये बुक रही है ऑटोबायोग्राफी जो कि कलराज मिश्र की है, क्योंकि एक प्रोग्राम के अंदर इन्होंने क्या किया कि जितने भी कुलपति होते हैं, चांसलर्स होते हैं, उनको काफी प्रेशर किया कि आप जो है इस बुक को परचेज कीजिए, और उनको अट्ठावन हजार रुपए का बिल जो है वो भी सेंड कर दिया। तो काफी कंट्रोवर्शियल रही। राजस्थान के राज्यपाल हैं कलराज मिश्र। एशिया का पहला कंटिन्यूअस गैल्वेनाइज रीबार प्लांट जो है वो कहां पर स्थापित किया गया है? वो है पंजाब के अंदर। रीबार का मीन्स होता है सरिया, तो शरीर पर जो जंग आ जाती है उससे बचाने के लिए जिंक का प्रयोग किया जाता है, और ये प्रयोग करके ही गैल्वेनाइज एक मैकेनिज्म होता है उसके थ्रू इस रीबार को प्रोड्यूस किया गया है, और ये एशिया का पहला प्लांट है जो कि पंजाब में स्थापित हुआ है। भारत का दूसरे, दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहां बनाया जाएगा? तो ये बनेगा जयपुर के अंदर। पहला कौन सा है? नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद के अंदर। पूरे वर्ल्ड की बात करें तो वर्ल्ड में कौन सा है? थर्ड नंबर पर है जयपुर का। भारत में है सेकंड नंबर पर, लेकिन सेकंड नंबर पर पूरे विश्व में कौन सा है? वो है मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया का। यहां पर आप लोग एक बुक देखिए, काफी इंपॉर्टेंट है, Nathuram Godse the true story of Gandhi assassination. ये बुक जो है वो धवल कुलकर्णी के द्वारा लिखी गई है। मैंने एक सेपरेट लेक्चर जो था वो नाथुराम गोडसे और गांधी जी के बीच में जो है उसके, उसको कवर किया था, आप लोग जरूर देखिएगा। उसमें मैंने बताया था कि गांधी जी के पर्सनल सेक्रेटरी की हाल ही में देहांत हुआ है और उन्होंने ये कहा था कि गांधी जी ने मरते समय है राम कहा था, ये मैंने उनको कहते हुए नहीं सुना था। तो काफी कंट्रोवर्शियल ये उनका बयान रहा था। तो यहाँ पर बुक के जो ऑथर हैं वो है धवल कुलकर्णी। अंतरिक्ष में उड़ान भरने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला कौन बन गई हैं? तो वो कौन बनी है? श्रीषा बंधला बनी है। जबकि यहाँ पर आप लोग जो देख रहे हैं ऑप्शंस के अंदर राकेश शर्मा भी अंतरिक्ष में गए हैं, फिर सुनीता विलियम्स गई हैं, कल्पना चावला गई हैं। तो पूरे ओवरऑल देखिए हम लोग तो फोर्थ नंबर पर कौन है? श्रीषा हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। माउंट शास्ता ज्वालामुखी किस देश के अंदर है? तो यूएसए के अंदर स्थित है। यूएसए के अंदर कैलिफोर्निया जो कंट्री, कैलिफोर्निया जो स्टेट है वहां पर ये वॉल्केनो स्थित है। देखिए जो यूएसए है, यूएसए के पश्चिमी किनारे पर रॉकीज जो माउंटेन है वो स्थित है और रॉकीज की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वो है माउंट मैकिनले। चलिए, National Institute of Mental Health and Research Centre की स्थापना किस राज्य में की गई है? तो मध्य प्रदेश के द्वारा ये स्थापना की गई है, क्योंकि कोविड नाइनटीन के दौरान कई जो व्यक्ति हैं वो मानसिक तनाव का सामना कर रहे थे और उन्हीं की हेल्प करने के लिए मेंटल हेल्थ रिसर्च सेंटर जो है उसकी स्थापना की गई है। हाल ही में कालबेलिया नृत्य सुर्खियों में रहा है, किस राज्य का है? तो यह है राजस्थान का। कालबेलिया नृत्य जो है वो आईयूसीएन की लिस्ट में भी शामिल है और इसके साथ में ही ऑनलाइन पर काफी ज्यादा चर्चा होने के कारण ये जो था वो अभी सुर्खियों में बना रहा। राजस्थान की एक योजना है चिरंजीवी योजना, जिसमें पांच लाख का कैशलेस बीमा किया जाता है और ऐसा इंश्योरेंस प्रोवाइड कराने वाला राजस्थान भारत का पहला राज्य है। और राजस्थान के अंदर ही हाल ही में बावनवां टाइगर रिजर्व जो है वो भी घोषित हुआ था, जिसका नाम क्या था? रामगढ़ टाइगर रिजर्व। अफ्रीका में भारतीय सेना की बहादुरी के मिशन की अनकही कहानी किस पुस्तक में लिखी गई है जो 15 जुलाई को, मतलब अब से तीन दिन बाद ही जो है वो प्रकाशित होगी, तो वो कौन सी है? ऑपरेशन कुकरी जो है इसके अंदर ये सारी, मतलब आप लोग देखिए कि जितनी भी इंडिया की पीस कीपिंग फोर्सेज है जो कि दूसरे देशों में तैनात रहती है उनके ऊपर ये बुक लिखी गई है। कैप्टन गुरजिंदर सिंह युद्ध स्मारक की स्थापना कहां की गई है? तो गुलमर्ग के अंदर स्थापना की गई है। इनका संबंध जो है वो किससे है? ऑपरेशन बिरसा मुंडा से है, जो कि 1999 के अंदर चलाया गया था और पाकिस्तान मतलब पीओके वाला जो क्षेत्र है इसके अंदर ये चलाया गया था और वहां पर ये क्या हो गए थे? शहीद हो गए थे। पुलिस प्रशासन के द्वारा किस धारा के रद्द होने पर भी कई मामले उस धारा के तहत दर्ज किए जाने पर सुप्रीम कोर्ट ने नाराजगी जताई। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेक्शन 66 ए जो है ये इसका करेक्ट आंसर रहेगा। आप लोगों ने Shreya Singhal versus Union of India का केस का नाम सुना होगा। वर्ष 2015 का ये केस है और इसके अंदर ही जो धारा है 2015 का ये केस है और जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट है जो कि वर्ष 2000 में लाया गया था, उसकी, उसका एक सेक्शन है सेक्शन 66 ए, इसको रद्द कर दिया गया था 2015 में, लेकिन अब भी जो है इसके ऊपर इसके तहत जो है वो केस दर्ज किए जा रहे हैं। खादी और ग्रामोद्योग आयोग के तहत बोल्ड प्रोजेक्ट जो है इसकी शुरुआत किस राज्य में की गई है? तो राजस्थान के अंदर इसकी शुरुआत की गई है ताकि जो डेजर्टिफिकेशन है उसको कैसे रोका जाए। तो बोल्ड की फुल फॉर्म आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, bamboo oasis on land in drought, ये बोल्ड की फुल फॉर्म है। तो यहाँ पर जो ड्रॉट एरिया है, मतलब हम लोग कहें थार के रेगिस्तान के अंदर जो डेजर्टिफिकेशन है उसको रोकने के लिए ये जो मिशन है वो चलाया गया है। आर्कटिक क्षेत्र के किस द्वीप पर लास्ट आइस एरिया जो है वो स्थित है, जो अब पिघलने लगा है? तो ग्रीनलैंड के ऊपर स्थित है। यदि यहां पर ओशन पूछे तो आपको लोगों को आर्कटिक ओशन यहां पर कर देना है। तो ग्रीनलैंड जो है वो विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। इसकी कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है नुक। और यहां पर जो जनजाति रहती है उसका नाम है एस्किमो। एस्किमो जनजाति के द्वारा जो घर बनाए जाते हैं उनको कहा जाता है क्या? इग्लू उनको कहा जाता है। और ग्रीनलैंड पर जिस कंट्री का अधिकार है वो कौन सा कंट्री है? वो है डेनमार्क। ठीक है, ये है विश्व का सबसे बड़ा द्वीप। सेकंड नंबर पर आता है island Papua New Guinea, third number पे आता है बोर्नियो, और बोर्नियो एशिया का सबसे बड़ा द्वीप है। इसके साथ में फोर्थ नंबर पे कौन सा आता है? मेडागास्कर आता है। Lady doctors the untold story of India's first woman in medicine, ये बुक जो है वो कविता राव के द्वारा लिखी गई है। और जो लेडी डॉक्टर्स हैं इनकी शॉर्ट स्टोरीज जो हैं वो इस बुक के अंदर लिखी गई हैं। नियोवाइस टेलीस्कोप का संबंध किस अंतरिक्ष एजेंसी से है जिसे दो साल का कार्य विस्तार दिया गया है? तो वो कौन सी है? वो है नासा। नियोवाइस की फुल फॉर्म आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, near earth object wide field infrared survey explorer. तो ये आप लोगों को पता होगा कि हब्बल टेलीस्कोप के अंदर जो छह कंप्यूटर्स काम कर रहे हैं पीसी, उनमें से चार जो पीसी हैं वो खराब होने के कारण इसको क्या कर दिया गया, हब्बल टेलीस्कोप को बंद कर दिया गया। उसके बाद में अगला जो टेलीस्कोप है वो है जेम्स वेब टेलीस्कोप, इसको अब काम में लिया जाएगा, लेकिन उससे पहले दो साल का एक्सटेंशन दे दिया गया है नियोवाइस टेलीस्कोप को। इसरो इंडिया की स्पेस एजेंसी है, जैक्सा जापान की है, नासा यूएसए की, एएसए कहां की है? यह यूरोपियन स्पेस एजेंसी। नासा की हम लोग देख सकते हैं, इसको फॉर्म किया गया था उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को। काफी इंपॉर्टेंट ये जो ईयर है इसको आप लोग याद रखना। इसके बाद में यहां पर इसका हेडक्वार्टर देखिए वॉशिंगटन डीसी के अंदर है। डीसी की फुल फॉर्म जो है वो है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। भारतीय सेना प्रमुख जनरल एम एन नरवणे ने किस देश में भारतीय स्मारक का उद्घाटन किया है? तो वो किया है इटली के अंदर। आप लोगों को पता होगा कि नरवणे जो हैं वो इटली और ब्रिटेन की यात्रा पर हैं और रिसेंटली इटली के साथ भी उन्होंने एक युद्ध अभ्यास भी किया है। आगे हम लोग इसका बारे में क्वेश्चन भी लेने वाले हैं। हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा किस नए मंत्रालय के गठन को मंजूरी दी गई है? तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट कॉर्पोरेशन जो है इसको मंजूरी दी गई है। इसके तहत जितनी भी सहकारी समिति हैं उनको प्रोत्साहन दिया जाएगा और इसके तहत एमएसएमई जो सेक्टर है इसको भी प्रोत्साहन देने के लिए ये जो नई मिनिस्ट्री है इसको निर्मित किया गया है। थावरचंद गहलोत और मंगू भाई छगन भाई पटेल को किस राज्य का राज्यपाल बनाया गया है? तो कर्नाटक और मध्य प्रदेश का। टोटल आठ जो गवर्नर हैं उनको अपॉइंट किया गया है, जिसमें थावरचंद गहलोत आप लोग याद रखना कर्नाटक, और यहां पर मगू भाई छगन भाई पटेल जो है वो मध्य प्रदेश। क्वेश्चन किस तरीके का आता है, एक तरफ वो राज्यपाल लिख देता है गवर्नर और दूसरी तरफ वो स्टेट्स को लिख देता है, फिर आप लोगों को मैच करने के लिए वहां पर ऑप्शंस रहते हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं टोटल एट अपॉइंटमेंट जो है वो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। टोटल के टोटल आठ अपॉइंटमेंट जो है इनको आप लोग जरूर नोटिस में रखिएगा। बीस से अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को आयोजित होने वाला अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल का कौन सा संस्करण है? तो यह है फिफ्टी सेकेंड, ठीक है। तो यहां पर जो है वो गोवा के अंदर आयोजित होगा और रिसेंटली प्रकाश जावड़ेकर के द्वारा इसको क्या किया गया था, इनॉग्रेट किया गया था। बॉलीवुड के ट्रेजेडी किंग जो हैं वो कौन कहे जाते हैं? दिलीप कुमार कहे जाते हैं और इनका प्रोस्टेट कैंसर से रिसेंटली क्या हुआ है, निधन हुआ है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। विश्व जूनोज डे जो है वो छह जुलाई को मनाया जाता है। जूनोज का मीन्स होता है कि जो बीमारियां जानवरों से इंसानों में पहुंच जाती हैं उसे हम लोग कहते हैं जूनोज डिजीज। जैसे आप लोग को पता होगा निपाह वायरस, तो निपाह वायरस जो था वो चमगादड़ से फिर इंसानों के अंदर पहुंचा, इसलिए वो कौन सी है, जूनोज डिजीज है। जीका वायरस हम लोग कह सकते हैं, हम लोग कह सकते हैं रिसेंटली ये जो अभी चल रही है कौन सी, ये है कोविड पैंडेमिक, ये भी क्या है, जूनोटिक डिजीज मानी जा रही है। मैक्सिको की खाड़ी में एक पाइपलाइन में आग की घटना चर्चा में है। इस आग की घटना को क्या नाम दिया गया है? आई ऑफ फायर जो है वो नाम दिया गया है। पाइपलाइन के फटने से यहां पर आग लग गई और ऐसा लग रहा था कि समंदर के बीच में क्या है, एक आंख बन चुकी है। इंग्लैंड के किस तेज गेंदबाज ने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में एक हजार विकेट जो है वो पूरे किए हैं? तो जेम्स एंडरसन है और इंग्लैंड से इनका संबंध है और एक हजारवां विकेट जो है वो हाइनो कॉन का इन्होंने विकेट लिया है। तो आप लोग याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देवेंद्र झाझड़िया, इनका जो संबंध है वो ज्वेलिन थ्रो से है और ये एक पैरा ओलंपिक खिलाड़ी हैं और इन्होंने राष्ट्रीय चयन ट्रायल में वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो बनाते हुए अपना स्थान जो है वो टोक्यो ओलंपिक के अंदर कर लिया है। क्या पक्का? तो देवेंद्र झाझड़िया जो हैं इनका संबंध राजस्थान से है, चूरू डिस्ट्रिक्ट से ये बिलोंग करते हैं। सोशल मीडिया ऐप पर वीडियो श्रृंखला कोविड गुरुकुल किस मंत्रालय के द्वारा आरंभ की गई है? तो हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा कोविड गुरुकुल जो है इस ऐप को शुरू किया गया है। हाल ही में किस राज्य के द्वारा दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार तीस तक जनसंख्या नीति जो है वो घोषित की गई है? तो काफी सही टाइम पर ये क्वेश्चन है और ग्यारह जुलाई को जो है इस नीति को लागू किया जाएगा। तो उत्तर प्रदेश के अंदर इस नीति को लागू किया जाएगा, तो आप लोग ये भी ध्यान रखिएगा। पहले भारतीय कौन बने हैं जिन्हें टोक्यो ओलंपिक में निशानेबाजी के लिए जूरी बनाया गया है? तो वो कौन है? पवन सिंह।
क्या आप लोग मुझे बता सकते हैं कि कुश्ती के लिए हरियाणा से पहली बार जो है वो कौन से यहाँ पर जो एम्पायर हैं उनको शामिल किया गया है? मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दुनिया का सबसे बड़ा रेत का महल जो है वो डेनमार्क के द्वारा बनाया गया है और इसकी जो हाइट है वो काफी ज्यादा है, लगभग 37 मीटर के आसपास बताई जा रही है। डेनमार्क से पहले जर्मनी ने बनाया था और उससे पहले भारत का जो था वो इसमें रिकॉर्ड था। तो डेनमार्क से पहले जर्मनी ने बनाया था। डेनमार्क वो भारत विश्व का पहला देश है जिसने एनर्जी आइलैंड जो है उसको भी निर्मित किया था। लोक उद्यम विभाग मतलब department of public enterprises has been included under which ministry, तो वो है फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत इसको शामिल किया गया है। और ये जो डिपार्टमेंट है ये किसके लिए काम करता है? एमएसएमई सेक्टर या हम लोग कहें कि हैवी जो डिपार्टमेंट्स हैं उनके लिए ये काम करता है। कौन सा? Department of public enterprises. Bharat व इटली के बीच एक युद्धाभ्यास जो है नेवल एक्सरसाइज वो आयोजित हुई है, टेरेनियन सागर के अंदर हुई है। सबसे ज्यादा इसकी लोकेशन है, इंपॉर्टेंट है कि ये कहां पर स्थित है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जहां पर एड्रियाटिक सागर स्थित है, एड्रियाटिक सागर के टच करता है इटली, और इटली से फिर आप चलेंगे तो यहां पर आप लोग देखिए ये है टायरेनियन सागर जो कि मेडिटेरियन सागर के बिल्कुल नजदीक स्थित है। काफी इंपॉर्टेंट आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पे आप लोग देखिए सिसली, ये जो सिसली है ये किसके अंतर्गत अंतर्गत आता है? ये इटली के अंतर्गत ही आता है। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह का निधन हुआ है? तो हिमाचल प्रदेश के ये मुख्यमंत्री थे और ये छह बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं। काफी शानदार इनका करियर रहा है। विश्व का पहला देश कौन सा है जहां कोरोना वायरस के लैम्डा वेरिएंट की पहचान की गई है? तो वो है दक्षिण अमेरिका का पेरू कंट्री जो है। आप लोग याद रखना इंडिया के हिसाब से दो का, एक तो है डेल्टा, एक तो है डेल्टा और दूसरा कौन सा है कप्पा। तो ये दो वेरिएंट जो हैं वो इंडिया के अंदर हैं, ठीक है। तो यदि वो एग्जाम में पूछे तो आपको दो पर टिक करना है, डेल्टा और कप्पा। कोरोना महामारी के चलते किस सरकार के द्वारा बच्चों के कल्याण के लिए नई नीति बनाई गई है? तो वो है दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा, क्योंकि जो कच्ची बस्तियों में रहते हैं या सड़क किनारे पर बच्चे रहते हैं वो वैक्सीन के लिए ज्यादा अवेयर नहीं है, तो सबसे पहले उनको वैक्सीन के लिए अवेयर किया जाएगा और इसके साथ में ही उनके लिए काफी सुविधाएं जो हैं, फैसिलिटीज वो प्रोवाइड करवाई जाएंगी। भारत के किस राज्य में टाइगर कॉरिडोर का विकास किया जाएगा? तो वो है राजस्थान। राजस्थान के अंदर रिसेंटली बावनवा टाइगर रिजर्व जो है वो कौन सा घोषित किया गया है? वो है रामगढ़। और ये रामगढ़ डिस्ट्रिक्ट आता है कि रामगढ़ जो आता है वो किसमें आता है? बूंदी डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है, ये आप लोग याद रखिएगा। तो ये कॉरिडोर जो है वो मेनली तीन जो टाइगर टाइगर क्या कहते हैं रिजर्व है, उनको मिलाकर ये बनाया गया है। एक तो है कौन सा, रणथंबोर है, दूसरा कौन सा है वो है मुकुंदरा हिल्स, और तीसरा कौन सा है रामगढ़। तो इन तीनों को मिलाकर ये जो है टाइगर कॉरिडोर इसका निर्माण किया गया है। राजस्थान के अंदर तीन टाइगर रिजर्व जो हैं वो बन चुके हैं। ये तो है बावनवा, क्या आप मुझे इक्यावनवा टाइगर रिजर्व बता सकते हैं? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। भारत की पहली यूपीआई यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस आधारित पार्किंग सुविधा कहां पर शुरू की गई है? तो वो दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन जो है वहां पर शुरू की गई है। और कश्मीरी गेट का आप लोगों ने नाम सुना होगा, कश्मीरी गेट जो रेलवे स्टेशन है मेट्रो का, वहां पर यह सुविधा शुरू की गई है। मेट्रो का जो स्मार्ट कार्ड होता है उसी से टू व्हीलर को एंट्री मिलेगी और उसी से एग्जिट मिलेगी, और इसके साथ में ही आपका पैन कार्ड जो है उसको लिंक कर दिया जाएगा, जिससे आपके अकाउंट से सीधा पैसा जो है वो डिडक्ट हो जाएगा, किसका, पार्किंग के लिए। देश में एक्वा फार्मर्स में नवीन जो fresh water aqua culture technology है इसका विकास करने के लिए ऐप जो है वो कौन सा, मत्स्य सेतु ऐप जो है इसको रिसेंटली लॉन्च किया गया है। किस राज्य सरकार के द्वारा ही द्वारा गजट को डिजिटल रूप में प्रकाशित किए जाने का निर्णय लिया गया है? तो यहां पर ही नहीं है, यह है ई गजट। तो ई गजट जो है वो गुजरात सरकार के द्वारा किया जाएगा। ई गजट का मीन्स होता है कि गवर्नमेंट की जितनी भी इंफॉर्मेशन हैं, नोटिफिकेशन हैं, सर्कुलर जो हैं वो इसमें प्रकाशित होते हैं और अब इसको डिजिटल फॉर्म में प्रकाशित किया जाएगा, तो वो है गुजरात सरकार। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, आपके जो भी क्वेश्चंस हैं वो मुझे आप लोग पूछ सकते हैं। इसके साथ में लेक्चर की पीडीएफ जो है विथ आंसर्स आप लोग को टेलीग्राम चैनल के ऊपर अवेलेबल करवा दी जाएगी। जो भी हम लोग क्वेश्चंस करते हैं वो आप लोग को इस टेलीग्राम चैनल पर क्विज के माध्यम से अवेलेबल करवा दिए जाते हैं, आप वहां पर जाकर इनके प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो चलिए, Study Glows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेके आता है। नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ, हमारा जो नया चैनल है उसको ऐप जो है उसको जरूर डाउनलोड कीजिएगा, Study Glows लर्निंग ऐप को आप लोग डाउनलोड कीजिएगा। चलिए कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.